सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त ज़फ़र इकबाल और स्वागत है आपका हमारे चैनल xafar studio में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि फ़ोटो की क्वालिटी को इंक्रीज़ किस तरह से करते हैं। सपोज़ कीजिए आपने कभी कोई फ़ोटो क्लिक की लेकिन वो थोड़ा सा ब्लरी हो गया क्योंकि आपका हाथ थोड़ा सा शेक हो जाने की वजह से फ़ोटो ज़्यादातर ब्लरी हो जाती है और उस फोटो को दोबारा आप यूज़ नहीं कर सकते, ज़्यादातर आप लोग डिलीट कर देते हैं। लेकिन उस फोटो को भी हम लोग ठीक कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं उसकी क्वालिटीज़ को और इम्प्रूव करके आप अपने फीड्स वगैरह में ऐड कर सकते हैं। तो एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि सपोज़ कीजिए कि आपके पास कोई पुराना फ़ोटो है लेकिन उसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो उसकी फ़ोटो की क्वालिटी को किस तरह से इन्हेंस करेंगे, या फिर मान लीजिए आपके पास कोई फ़ोटो है उसको एनिमेट किस तरह से कर सकते हैं। तो इन सारी चीज़ों का डिटेल मैं आज की वीडियो में कवर करने वाला हूँ। साथ ही आपको ये बताऊँगा कि आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा मेरे एक एप्लीकेशन का, जो कि एक पेड वर्जन आपको मिल जाएगा। तो आप डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करें और उस एप्लीकेशन को ज़रूर से डाउनलोड करें। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आप नए हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको न्यू आने वाली वीडियो कभी भी मिस ना हो। और साथ ही वीडियो को ज़रूर से लाइक करें क्योंकि इस वीडियो को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगा है। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ, लेकिन सबसे पहले आप एक काम कीजिए, फ़ोन को रोटेट कर लीजिए और फुल स्क्रीन मोड पर ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों फुल स्क्रीन मोड पर जब आपने स्क्रीन को रोटेट कर लिया है तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ रहा होगा। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन मिल जाएगा आपको, लाइक इन्हेंस, इन्हेंस प्लस है, वीडियो इन्हेंसर है, पेंट है, पोर्ट्रेट है और यहाँ मोर के ऑप्शन में चलते हैं एक बार। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है, साथ ही आपको पेंट मिलेगा, पोर्ट्रेट है, फेस एनिमेटर है, स्केच है, डी स्केच यानी स्केच को आप नॉर्मल बैक नॉर्मल फॉर्म में ला सकते हैं, रेट्रो है, कलराइज है, ऑयल पेंटर है, मैनेज ब्लीच है, ब्लिंक है, ड्रॉ मी है, डिस्कवर, यानी बहुत सारा ऑप्शन मिल जाता है आपको। ओके, यहाँ पर सारे ऑप्शन का आप इस्तेमाल कर सकते हैं बखूबी। तो चलिए आज हम लोग फ़ोटो की क्वालिटी इन्हेंस करके देखते हैं। ये देखिए ये 2016 का मेरा एक फ़ोटो है, इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है क्योंकि ये बहुत पुरानी है और व्हाट्सएप वगैरह में शेयर करने के बाद क्वालिटी बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाती है। अगर आप नॉर्मल शेयर करते हैं, डॉक्यूमेंट करके करेंगे तो आपकी क्वालिटी ख़राब नहीं होगी, लेकिन नॉर्मल शेयर करने के बाद आपकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा देर आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, इसके बाद आप देख सकते हैं बूम, बहुत अमेजिंग क्वालिटी देख सकते हैं आप कितनी अमेजिंग कर चुकी है ये क्वालिटी को। यानी कि पहले बहुत ज़्यादा ब्लरी फ़ोटो था और अब देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो चुकी है। इवन यहाँ पर जो एक एक टेक्सचर है मेरा स्किन का वो सब कुछ फाइन दिख रहा है, आइज़ नोज़ बहुत शार्प हो गए हैं और यहाँ तक कि मेरे बियर्ड का छोटा छोटा पार्ट जो है वो भी अच्छे से यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो ये काफ़ी कमाल की ऐप है और आप बहुत आराम से इस फ़ोटो में यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं अपनी पुरानी फ़ोटोज़ को।
यहाँ पर इन्हेंस करके उसकी क्वालिटी ठीक कर सकते हैं, या फिर अगर आपकी फ़ोटो शेक हो गई है तो उसका भी इस्तेमाल यहाँ पर कर सकते हैं। मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पर देखिए कि फ़ोटो की जो क्वालिटी है, मैं आपको कंपेयर करके दिखाना चाहता हूँ बिफोर आफ्टर किस तरह से लग रही थी। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आप, ये देखिए फ़ोटो की क्वालिटी आप एकदम बिल्कुल खुद से देख सकते हैं, एक एक फाइन फाइन डिटेल यहाँ पर आ चुका है और ये कोई फेक वीडियो नहीं है, यहाँ पर सब कुछ असली में हो रहा है। और अगर आप चाहें तो आप खुद भी इस्तेमाल कीजिए, उसके बाद कमेंट करके बताइए कि ये एप्लीकेशन आपको कैसी लगी। बहुत सारे लोग पहले भी यूज़ कर चुके हैं, लेकिन मैं आपको प्रो वर्जन दे रहा हूँ, तो आप वीडियो को देखिए पूरा और लिंक आप डिस्क्रिप्शन में जाकर आप इसका इस्तेमाल कीजिए। ओके, तो यहाँ पर मैं एक बार पेंट का भी ऑप्शन देख लेता हूँ, ये किस तरह का है। पेंट यानी स्केच जो कार्टून फॉर्म में आता है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर रेफरेंस के तौर पे आप इसको ले सकते हैं। तो आप देखिए यहाँ पर काफ़ी अच्छा सा एक स्केच बनकर आएगा आपके लिए। तो ये देख सकते हैं काफ़ी अमेजिंग पेंट यहाँ पर लुक आ चुका है। आप अपने नॉर्मल फ़ोटो को स्केच में कन्वर्ट करके इसके बाद इसके ऊपर ड्रॉ करेंगे तो काफ़ी आपका हाथ में प्रैक्टिस हो पाएगा। ओके, और यहाँ पर शर्ट के क्रीज वगैरह भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे से यहाँ पर इम्प्रूव करके यहाँ पर स्केचिंग की गई है। तो बहुत ही अमेजिंग एप्लीकेशन है ये, इसका इस्तेमाल कीजिए आप लोग। और एक फेस एनिमेटर, ये मेरा फेवरेट है, मैं इसको हमेशा यूज़ करता हूँ। तो आप देख सकते हैं इस फ़ोटो में यहाँ पर थ्री डी लुक आ जाएगा। तो यहाँ पर एक बार ट्राई करते हैं अपने नॉर्मल फ़ोटो के साथ, वही पुराना फ़ोटो मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ जिसकी क्वालिटी बिल्कुल ख़राब है। ये क्वालिटी को इन्हेंस करने के साथ साथ उसमें एनिमेशन भी ऐड करके देगी आपको। सोचिए ये कितनी कमाल की एप्लीकेशन है। और हाँ, इसके लिए इंटरनेट की ज़रूरत पड़ती है, तो मेक श्योर आप इंटरनेट ऑप्शन ऑन रखें, अपने डेटा को ऑन रखें, तो आप इसका इस्तेमाल कर पाएंगे। लेकिन बहुत अमेजिंग है, कोई भी एड्स आपको नहीं शो होंगी, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए यहाँ पर इसने एनिमेट कर दिया, ये काफ़ी अमेजिंगली काम करता है। तो देख सकते हैं क्या अमेजिंग तरीके की ये एडिटिंग हुई है, बहुत अच्छे से, बिल्कुल समझ नहीं आ रहा है कि इसने इस तरह की कुछ की है और एनिमेशन इसमें ऐड किया है, कुछ फेक बिल्कुल नहीं लग रहा है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।